इस मॉड्यूल में हम Triploblastic Coelomate Pattern के बारे में डिस्कशन करेंगे। सिलोम ट्रू बॉडी कैविटी जो कि मेसोडर्म के साथ लाइंड है और बॉडी के इंटरनली मौजूद है। इसमें एक मेसोडर्म की थिन शीट मौजूद है। इस शीट को हम क्या कहेंगे? पेरिटोनियम। पेरिटोनियम जो है वो इनर बॉडी वॉल के अंदर मौजूद है और सिरोसा के साथ कंटिन्यूस है और जो है आउटसाइड विजरल ऑर्गन्स के साथ भी इसका कनेक्शन है। यानी पेरिटोनियम आप समझें कि वो झिल्ली है जिसके अंदर हमारे एब्डोमेन के मुख्तलिफ ऑर्गन्स जो हैं वो सस्पेंडेड है। अगर पेरिटोनियम नहीं होगी तो क्या होगा, हर ऑर्गन्स जो है उसकी अपना सस्पेंशन का कोई लेवल नहीं होगा, हर ऑर्गन दूसरे के साथ टकराता फिरेगा और उसकी फंक्शनिंग जो है वो डिस्टर्ब होगी। जब फंक्शनिंग डिस्टर्ब होगी तो एनिमल का सर्वाइवल मुश्किल हो जाएगा। अब पेरिटोनियम एक बहुत इंपॉर्टेंट झिल्ली है और सिरोसा जो है they are continuous layers and they are suspended in visceral structures inside the body cavity. तो जब भी ट्रू सिलोम हो उसका इंपॉर्टेंट फीचर क्या है कि उसके अंदर पेरिटोनियम भी होगी और उसके अंदर विजरल ऑर्गन्स भी सस्पेंडेड होंगे। इसी तरह की जो सस्पेंडेड शीट्स हैं उनके लिए एक प्रॉपर टर्म है और वो क्या है, मिजेंट्रीज। तो मिजेंट्रीज जो हैं ये हायर ऑर्गेनिजम्स का इम्पॉर्टेंट पार्ट है। मेसोडर्मल डिराइव्ड टिश्यूज़ जो हैं, मसल, कनेक्टिव टिश्यू, इनका इंटरनल ऑर्गन्स के साथ लिंक है। इसके अलावा ये इंडिपेंडेंट ऑर्गेनिजम्स की मूवमेंट में इम्पॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हैं। गट वाल की मूवमेंट में, बॉडी वाल की मूवमेंट के इनका इम्पॉर्टेंट रोल है। ये स्पेस प्रोवाइड करते हैं कि किस तरह से इंटरनल ऑर्गन्स अपने आप को बॉडी वाल में अरेंज करेंगे, किस तरह से इंटरनल ऑर्गन्स की अगर डेवलपमेंट होनी है तो उनको स्पेस किस तरह से चाहिए। और इनके अंदर जो बॉडी के इम्पॉर्टेंट फंक्शंस हैं, सर्कुलेशन, डाइजेशन और मसल्स की मौजूदगी, मटेरियल्स की स्टोरेज, एक्सचेंज, वेस्ट एक्सेस, जो वेस्ट मटेरियल है उनका रिमूवल किस तरह से होना है, जो बॉडी के लिए फैट्स की डेपोजिशन होनी है, न्यूट्रिएंट्स का मौजूद होना है, तो ये सारा का सारा जो है सिलोम के साथ लिंक्ड है। अगर सिलोम बॉडी के अंदर मौजूद है तो ये सारे फंक्शंस जो हैं दे आर प्रॉपरली परफॉर्म। अब सिलोमेट्स, इसमें कौन-कौन से फाइलम हैं? हायर फाइला।
मोलस्का, आर्थ्रोपोडा, इकाइनोडर्मेटा और कॉर्डेट्स। सिलोमेट्स, यहाँ पे आप देखें जो एनिलिड है, एक वर्म है हमारे पास। अब इस वर्म के अंदर किसी भी इसके बॉडी से आप सेक्शन काटें तो उसके अंदर हमें वेल डिफाइंड सिलोम जो है वो नज़र आएगा। आप देखें एक्टोडर्म है, एंडोडर्म है, मीजोडर्म है और इसके अंदर जो है वो वेल डिफाइंड सिलोम है। तो ये Triploblastic Coelomate Pattern की एक्सीलेंट एग्जाम्पल है और वो तमाम जानदार जिनके अंदर ये पैटर्न मौजूद है उसको हम कहते हैं सिलोमेट्स।